हलो दोस्तों कैसे अप लोग मेरा नाम है रजा खानार आप देख रहें टेक बॉक्स दोस्तों मैं बहुत सारे मुवाइल के बारे में बताते रहता हूं अपकमिंग स्मार्टफोन 15-10,000 के बीच में 10-15,000 के बीच में 7,000 से नीचे 7-9,000 के बीच में आज मैं बताने जा रहा हूं फोल्डबल स्मार्टफोन के बारे में जो बहुत ही कम लोग जानते हैं इसे लिए मैं सोचा कि एक वीडियो बना देता हूं तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं तो दोस्तों पहला जो फोल्डबल फोन आने वाला है दोस्तों इंडिया में बहुत ही देखने में काफी अच्छा लगता है ऐसे बताइज जा divisor को दिस्ना traveling का जाता है ऐसे एक इसका जो दिस्प्ले correspondent है दोस्तों वह एक अलग टाइब का है दोस्तों वह फ्लक्सिबल होता है दोस्तों जिस के वाज़ा सो उसमें हिंच वगारा नहीं पड़ता है किसी तरह का दाग वगारा देखने को नहीं मिलता है दोस्तों अब बात करते हैं इसके SUMS soat के तो इस बेडिकेटड sim slot है दोस्तों लेकिन इसमें memory नहीं लगता है ऐसा मुझे लग रहा है दोस्तों लेकिन यह confirm अभी नहीं है आएगा तो पता चलेगा इसमें लगता है कि नहीं लगता है दोस्तों चलिए दोस्तों बात करते हैं यह इसकी connectivity के बारे में तो इसमें 5.0 का Bluetooth का connectivity दिया गया है दोस्तों और 5G का modem दिया गया है यह 4G phone है लेकिन 5G का modem दिया गया है जब 5G launch होगा दोस्तों तो software के जरिया इसे 5G कर सकते हैं दोस्तों इस तरह के इसमें 5G modem दिया गया है दोस्तों इसकी processor के बारे में बात करते हैं तो इसमें Kiran 980 का प्रोसेसर दिया गया है जो 5G को सपोर्ट करता है दोस्तो चलिए दोस्तो बात करते हैं इसके कैमेरे के बारे में तो इसमें triple rear कैमेरा है जो दोस्तो 40MP 16MP और 8MP का कैमेरा है दोस्तो 55W का Fast Charging है दोस्तो और 4500 mAh की बैटरी है दोस्तो इसमें काफी बड़ी बैटरी है लेकिन जो 55W का Fast Charger है दोस्तो ये एक घंटा से कम वक्स में इसे Full Charge कर देगा दोस्तो वैसे इसकी डिस्प्ले देखने में तो बहुत ही अच्छा लगता है लेकिन बात करते हैं इसकी प्राइस दोस्तो इसकी प्राइस जो होने वाली है तकरीबन 1,07,18,000 के रहें दोस्तो अब बात करते हैं इसकी एस इसका ज़ो स्टोरेज नहीं हो पिर इसमें मैकरो इसडी काट लगाने का सिस्टम नहीं हो अब बात करते हैं दोस्तों इसमें USB Type-C का दिया हुआ है दोस्तों पोर्ट लेकिन दोस्तों इसमें headphone jack नहीं है दोस्तों तो अब यह phone आएगा तो किस तरह का होगा दोस्तों यह नहीं दोस्तों अब बात करते हैं हमारे list में जो दो नमबर पे हो वो Samsung का phone है दोस्तों Samsung का foldable phone देखने में काफी अच्छा लगता है दूप बूस्तों दिस्पा लेकिन कोई बात नहीं से variants polis के लिगा दोस्तों देखने में यह भी काफीети लगता है दोस्तो इसमें ब Accept I'm रहे में इस तो इसमें प्रइव और दुbas है है दोस्तो 4380 मिली अंपेर की बैटरी है दोस्तों और यह यह भी 5G मॉडम के साथ आता है दोस्तों लेकिन इसमें अभी कौन सा प्रोसेसर यह कनफर्म नहीं है तो यह और बात करते हैं इसके स्टोरिज के बारे में तो इसा बताया जा रहा है कि इसमें 12GB की रैम और 512GB की इंटर्नल स्टोरिज के साथ आएगा दोस्तों से इसमें भी USB Type-C का port है दोस्तों लेकिन इसमें भी headphone jack नहीं है दोस्तों अब जब यह आएगा तो इसकी सारी detail हम आपको देंगे हमारे लिश्ट में तीसरी नंबर पर जो फोन है दोस्तों वह ओविसली शौमी का foldable tablet है दोस्तों यह जो है यह देखने में काफी अलग है दोस्तों यह दोनों सेट से fold होता है दोस्तों और इसको well optimized बनाया गया है यह यह 5G phone हो सकता है दोस्तों यह लेकिन यह कब तक आएगा इसकी कोई confirmation नहीं है इसकी जो price है दोस्तों वह 75,000 तक होगी दोस्तो क्योंके शौमी ने यह बताया है कि मैं अपने phone को काफी cheapest रखूंगा तो यह हो दोस्तों चलिए देखते हैं क्या होगा दोस्तों लेकिन देखने में काफी premium लगता है दोस्तों हाथ में जब यह खुलता है तो काफी अच्छा लगता है देखने में चले दोस्तों हमारे list मे अगरा में तो काफी अच्छा दीखी रहा है दोस्तों चलिए दोस्तों पांच में नमबर पर जो है foldable phone वो Google का foldable phone है इसकी सिर्फ patent आई है भी blueprint आई है ऐसे तो अभी तक नहीं आया दोस्तों जैसे आएगा मैं आपको बताऊंगा और दोस्तों अब तक यह वीडियो आप अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए दोस्तों और मेरा चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करिए नीचे देखिए लाल कलर का बटन उससे दबाईए और बैल आइकन को भी दबा टेक निउस रोजाना आपको मिलती रहे और आप दुनिया से कदम से कदम मिला के चल सके चलिए दोस्तों आज का वीडियो इहीं खतम करते हैं उमीद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो अगर अच्छा लगा हो तो फिर से बोल रहा हूं लैक करिए चलिए दोस्तों म बें तेंवाई